अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे Applications_of_Bernoulli's equation. एप्लीकेशन में सबसे पहले है Torricelli_theorem। देखें इसमें हम अब Bernoulli's इक्वेशन को यूज़ करते हुए हम डिफरेंट क्वांटिटीज़ के दरमियान जो है ना वो रिलेशन डेवलप करेंगे। तो यहाँ जो Torricelli_theorem है उसमें हम रिलेशन डेवलप करेंगे with the speed of the fluid and height. Pressure को हम कांस्टेंट रखेंगे। इसी तरह फिर नेक्स्ट जो हो गई एप्लीकेशन उसमें हम स्पीड और प्रेशर का रिलेशन डेवलप करेंगे। यहाँ स्पीड और हाइट का है फ़िलहाल। इसकी मैं सिंपल सी एग्जांपल लेता हूँ। देखें आप, हम जो घरों में वाटर टैंक यूज़ करते हैं पानी स्टोरेज के लिए, टैंकी जो यूज़ करते हैं वो हम सबसे ऊपर वाली छत पे जो है ना वो रखते हैं। तो वहाँ से फिर पाइप लाइन जो है वो हम अरेंज करके डिफरेंट पार्ट्स तक जो है ना हम पानी पहुँचाते हैं। अब जो टैंक है वो हमने सबसे हाइट वाले लेवल यानी हाई लेवल के ऊपर रखा है, हाइट वाली जगह पे। वहाँ से अब पानी नीचे आएगा तो डेफिनेटली जितनी हाइट से नीचे फॉल करेगा उतनी स्पीड गेन करता है वो। अब अगर आप गौर करें जो सबसे नीचे वाला फ्लोर होगा, जो ग्राउंड फ्लोर होगा, वहाँ पर पानी का प्रेशर यानी पानी की जो स्पीड होगी टैप में से वो बहुत ज़्यादा होगी। अगर आप फर्स्ट फ्लोर पे चले जाएंगे, आपका और टैंकी का जो गैप है वो कम हो गया, तो डेफिनेटली आप जो आप टैप खोलेंगे उसमें से पानी की स्पीड उतनी नहीं होगी जितनी ग्राउंड फ्लोर के ऊपर थी। उसके बाद फिर आप उसी फ्लोर पे चले जाएं जहाँ टैंक पड़ा हुआ है, वाटर टैंक पड़ा हुआ है, तो फिर डेफिनेटली वहाँ अगर कोई टैप है तो उसे ओपन करें तो वहाँ स्पीड बहुत कम होगी, क्योंकि अब बिल्कुल डिफरेंस कम है वाटर लेवल जो जहाँ तक स्टोर होगा टैंकी के अंदर वहाँ का और टैप का, वो बहुत कम डिफरेंस रह गया, इसलिए वहाँ स्पीड जो है वो बहुत कम। तो जितनी हाइट से फॉल करता हुआ आएगा पानी उतनी ज़्यादा स्पीड गेन करेगा। इसी तरह सिंपली आप घर में जो वाटर कूलर यूज़ करते हैं, आजकल तो गर्मी है तो सब यूज़ करेंगे, तो अब उसमें भी एग्जांपल फिट आती है कि जब देखें वाटर कूलर बिल्कुल फुल होता है तो आप उसका टैप दबाते हैं तो पानी बड़ा स्पीडली बाहर आता है, और जब कभी वो हाफ हो जाए या हाफ से भी कम हो जाए फिर आप टैप दबाएंगे तो पानी बाहर तो आएगा उसकी टैप से, लेकिन उसकी स्पीड कम हो जाए क्योंकि अब वो ज़्यादा हाइट से नहीं आ रहा। तो अब हाइट का और स्पीड का रिलेशन डेवलप करना है। तो यहाँ पर क्या है जी, एक टैंक है वही उसी तरह जैसे अभी एग्जांपल दी आपको, और उसकी जो अपर लेवल है, ये वाटर लेवल है उसका, उसकी हाइट जो है वो ग्राउंड से वो एच वन पे है। एक ऑरीफेस है उसके बॉटम के करीब, ऑरीफेस मीन उसका सुराख है, यहाँ से पानी बाहर आ रहा है हाई स्पीड्स के साथ विद वेलोसिटी या स्पीड we to, यहाँ से पानी नीचे होगा, ज़ाहिर सी बात है, यानी जैसे आप टैप दबाएंगे कूलर का ऊपर वाली जो सरफेस होगी वाटर की वो नीचे जाना शुरू कर देगी क्योंकि पानी यहाँ से बाहर जा रहा है। यहाँ से जो पानी बाहर आ रहा है उसकी स्पीड और यहाँ से जो वाटर नीचे आ रहा है इनकी स्पीड का अगर कंपैरिजन करें तो वी वन तो बहुत कम है क्योंकि यहाँ एरिया बहुत ज़्यादा है और स्पीड ज़ाहिर सी बात है फ्लो करने के लिक्विड की बहुत कम होगी। यह एरिया बहुत कम है और यहाँ स्पीड बहुत ही ज़्यादा होगी according to equation of continuity. यहाँ बर्नौलीज अप्लाई करते हैं इस एंड पे और इस एंड पे। अब दोनों तरफ प्रेशर हमने कोई अप्लाई नहीं किया, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है और एटमॉस्फेरिक प्रेशर हर जगह इस जगह और इस जगह सेम रहेगा।
तो बर्नौलीज अप्लाई करते हैं, देखिए P one plus half rho V one square plus rho g H one. इसकी जो हाइट ऑरीफेस की वो एच टू है, ऑरीफेस की और जो वाटर लेवल है उसकी कितनी आ गई H one minus H two. H one में से ये माइनस कर दो एच टू, बाकी ये रह जाएगी H one minus H two. अब दूसरी तरफ ऑरीफेस पे P two half rho V two square plus rho g H two. सबसे पहले तो बात करें प्रेशर की कि पी वन बराबर होगा पी टू के बराबर होगा पी के, जो कि हम क्या कंसिडर कर रहे हैं एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है और वो कांस्टेंट होगा दोनों के लिए। तो पी तो ख़त्म हो गया, बाकी रिमेनिंग पोर्शन जो रह गया वो half V one square plus rho g H one is equal to P two, P two sorry ख़त्म हो गया, बाकी रिमेनिंग पोर्शन रह गया जी half rho V two square plus rho g H two. ठीक है जी। फिर अगली बात करें यहाँ पर कि जो according to equation of continuity जो हमने पीछे पढ़ी हुई है वो क्या बताती है कि ए वन we one बराबर है ए टू we to. अगर यहाँ अप्लाई करें we one निकालें, ए वन अंदर आगे डिवाइड हो जाएगा तो A two V two divided by A one. अब ए वन बहुत बड़ा है as compare to A two, यहाँ देखें ये एरिया ए वन, यहाँ एरिया ए टू है ऑरीफेस का, तो यहाँ स्पीड फिर अप्रॉक्सीमेटली क्या हो जाएगी, बहुत कम होगी तो हम उसे ज़ीरो कह देंगे, यानी वी जो है वी वन उसका कंपैरिजन करें we to के साथ वो वैसे बहुत कम है, तो ये वाला पोर्शन बिल्कुल क्या हो जाएगा ख़त्म। तो बाकी क्या रह गया रो जी एच वन ये वाला, बाकी ये दो पोर्शन रह गए half rho V two square और plus rho g H two. अब आपने we to निकालना है जो कि इस ऑरीफेस से बाहर आ रहा पानी, ये तो जाके माइनस हो जाएगी, तो half rho V two square rho g H one minus rho g H two. अब रो कैंसिल कर दें सब में, टू इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू मल्टीप्लाई होगा, साथ ही जी कॉमन ले लें तो H one minus H two आ जाएगा, फिर स्क्वायर रूट ले लें तो देखें ये आ जाएगा टू जी और H one minus H two. इसी को डिफाइन किया हुआ है। स्पीड ऑफ इफ्लक्स, इफ्लक्स कहते हैं बाहर आने को, is equal to the velocity gain by the fluid in the falling through the distance H one minus H two under the action of gravity. तो जितनी हाइट से फॉल करती है आएगी under the action of gravity उतना ज़्यादा वो स्पीड गेन करेगी। अगर ये ऑरीफेस यहाँ होता है, यानी इस जगह होता अगर ऑरीफेस, डेफिनेटली हाइट के साथ कम रिलेशन था या कम डिस्टेंस था, H one minus H two कम आता तो स्पीड भी वो कम गेन करता है। यहाँ ऑरीफेस कर दें बहुत कम, जैसे मैंने आपको टैंकी वाली एग्जांपल दी बिल्कुल उसी तरह जितनी ज़्यादा हाइट से फॉल करता हुआ आएगा उतनी ज़्यादा स्पीड गेन करेगा। अब यहाँ पर एक बात और की गई है स्टार्ट में, आ, लास्ट में कि ये जो हाइट पे होगा लिक्विड उसकी एनर्जी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी होती है जब वो हाइट पे स्टोर होगा, जैसे जैसे नीचे आएगा वो अपनी पोटेंशियल एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट करता रहेगा।
लेकिन सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में ही कन्वर्ट नहीं होती, क्योंकि वाटर जो है वो नॉन विस्कस तो नहीं है, थोड़ा उसकी विस्कोसिटी जो है वो ज़ीरो तो नहीं है, इसलिए कुछ पोटेंशियल एनर्जी विस्कोसिटी के अगेंस्ट वर्क में भी जो है ना वो यूटिलाइज होती है, तो सारी एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट नहीं होती। तो ये थी, देखिए अब आपने प्रेशर जो है वो कांस्टेंट रखा और आपने स्पीड और यानी वेलोसिटी या वेलोसिटी कह लें स्पीड कह लें, मैग्नीट्यूड लेंगे स्पीड वेलोसिटी डायरेक्शन के साथ, तो स्पीड और हाइट का रिलेशन आपने डेवलप किया यहाँ पे। अब हम नेक्स्ट देखते हैं, रिलेशन हम डेवलप करेंगे हाइट को सेम रख के, तो हम पाइप में से एक इरेगुलर शेप के पाइप में से हम फ्लूइड फ्लो करवाएंगे, तो फिर हम रिलेशन डेवलप करेंगे स्पीड एंड प्रेशर के दरमियान। जी अब देखें relation between speed and pressure of the fluid. देखें यहाँ पर जो प्रेशर की बात की जा रही है वो ड्राइविंग प्रेशर नहीं है या एक्सटर्नल प्रेशर की बात नहीं की जा रही। लिक्विड जो फ्लूइड जो भी होगा, लिक्विड उसमें वाटर हो या कोई और चीज़ हो, वो जो पाइप में से फ्लूइड मूव करेगा उसके पाइप के अंदर की प्रेजेंस की वजह से जो प्रेशर है उसकी बात की जा रही होगी। यानी कि जो भी लिक्विड पाइप में से फ्लो कर रहा होगा, पाइप के अंदर उसकी प्रेजेंस जो है उसकी वजह से जो पाइप्स की वॉल्स के ऊपर प्रेशर आएगा उसकी बात हो रही है यहाँ पे। एक्सटर्नल प्रेशर समझ लेते हैं लोग तो फिर वो कन्फ्यूजन आती है। तो इसी तरह जैसे बाहर अगर ओपनली अगर एयर को देखें आप, कोई भी चीज़ मूव करेगी हाई स्पीड से, तो आप वहाँ एयर की जो प्रेजेंस होगी, एयर की प्रेजेंस की वजह से जो एयर का वेट एक्ट करता है डाउनवर्ड ही, वो प्रेशर कहलाता है। और हाइट के साथ देखें वो कम होता है क्योंकि गैस की डेंसिटी कम हो जाती है, मॉलिक्यूल्स लाइट हो जाते हैं, हल्के हो जाते हैं, तो उनकी उनकी डेंसिटी कम होती है, मॉलिक्यूल जो है वो हल्का हो जाता है, वेट कम हो जाएगा तो प्रेशर भी कम हो जाएगा। तो लिक्विड्स की या गैसेस की प्रेजेंस की वजह से जो प्रेशर होगा उसकी बात है यहाँ पे। तो अब देखें यहाँ पर एक इरेगुलर शेप का पाइप है, नॉन यूनिफॉर्म एरिया, यहाँ एरिया ज़्यादा है, यहाँ एरिया कम है, यहाँ फिर ज़्यादा है। तो ए और बी का कंपैरिजन करना है। सी पोजीशन तो बिल्कुल एज it ए जैसी है। तो देखें ए पोजीशन पे देखिए एरिया बहुत ज़्यादा है तो डेफिनेटली वहाँ जो फ्लूइड की स्पीड है वो बहुत कम होगी और स्ट्रीम लाइन जो है उनके दरमियान गैप भी ज़्यादा है। लेकिन जैसे ही वो बी पोजीशन पे आते हैं पाइप बिल्कुल नैरो हो जाता है, तो वहाँ पर जो स्ट्रीम लाइन है वो क्लोज आ जाती हैं। तो अब यहाँ पर स्पीड बहुत ज़्यादा हो जाएगी, अब स्पीड बहुत ज़्यादा होगी डेफिनेटली फिर हम यहाँ पर प्रेशर का रिलेशन डेवलप करेंगे। उससे पहले मैं आपको सिंपली बता दूं कि देखिए ए पोजीशन पे एरिया बहुत ज़्यादा है, लिक्विड बहुत स्लो मूव करेगा, बहुत स्लो मूव करेगा तो उसकी प्रेजेंस वहाँ पर ज़्यादा टाइम के लिए होगी।
तो ज़ाहिर सी बात है वहाँ पर वॉल्स के ऊपर प्रेशर ज़्यादा होगा, इनर वॉल्स के ऊपर कह लें पाइप के अंदर। और अगर हम बात करें पॉइंट बी के ऊपर, वहाँ लिक्विड बहुत तेज़ी से गुजरेगा। लिक्विड की जो प्रेजेंस होगी एट पॉइंट पी वो एट पॉइंट बी वो बहुत कम टाइम के लिए होगी, बहुत कम टाइम, क्योंकि हाई स्पीड से गुजर रहा है। डेफिनेटली वहाँ प्रेशर उसका बहुत ही कम होगा, क्योंकि ये मॉलिक्यूल्स जाके वॉल्स को स्ट्राइक करेंगे, यही प्रेशर की हम बात कर रहा हूँ इंटरनली। तो यहाँ देखें वो स्लो मूव करता है तो ज़ाहिर बात ज़्यादा कोलिजन कर लेंगे, मॉलिक्यूल जो होंगे वॉल्स को, इनर वॉल्स को ज़्यादा प्रेशर होगा। यहाँ तेज़ी से गुजर जाएंगे, कोलिजन करने का टाइम नहीं होगा, तो डेफिनेटली प्रेशर कम होगा। ठीक है जी। तो वेयर द स्पीड इज़, इसका रिजल्ट पहले लिख दूँ फिर आपको ड्राइव करके दिखाता हूँ। Where the speed is high the pressure will be low. Speed high होगी तो प्रेशर लो हो जाएगा। जैसे यहाँ देखें स्पीड स्लो प्रेशर हाई है, यहाँ स्पीड हाई तो प्रेशर लो है। तो अब इसको प्रूव करेंगे। देखिए एक एग्जांपल दी गई है, कहता फ़र्ज़ करें यहाँ पर जो ए पोजीशन है वहाँ की जो स्पीड है लिक्विड फ्लो करने की वो zero point two metre per second है, और जो बी पोजीशन है वहाँ पर जो स्पीड है वो वो टू मीटर पर सेकेंड है, और वाटर की जो डेंसिटी, वाटर यूज़ किया गया है लाइक उसके अंदर पाइप्स के अंदर, तो उसकी डेंसिटी जो है वो thousand kilogram per metre cube है। अब Bernoulli's अप्लाई करें तो यूजिंग Bernoulli's इक्वेशन, अब ए और बी के ऊपर हम अप्लाई करेंगे वो, तो हम कह देंगे P A plus half rho V A square plus rho g H. H तो दोनों का अप्रोक्सीमेटली सेम है, हाइट सेम रखी हुई है हमने, पाइप जो है ना वो हॉरिजॉन्टली पड़ा हुआ है, वी बी का स्क्वायर और प्लस रो जी एच, ये पोर्शन तो कैंसिल हो गया। बाकी देखें पी ए और इधर पी बी इधर आके माइनस हो जाएगा, तो फिर देखें यहाँ पर आ जाएगा हाफ रो वी बी का square minus half rho V A का स्क्वायर, तो ये इधर आके माइनस हो गया। तो P A minus P B, half rho common ले लें, अंदर बच जाएगा वी बी स्क्वायर और माइनस वी ए स्क्वायर, तो P A minus P B, ये प्रेशर डिफरेंस आ जाएगा दोनों के पोजीशंस के दरमियान, तो हाफ रो की जगह थाउजेंड, वी बी की जगह टू का स्क्वायर, ये टू का स्क्वायर आना है यहाँ पे, और इधर ज़ीरो पॉइंट टू का स्क्वायर, इसको सॉल्व कर लें तो जो प्रेशर डिफरेंस आता है वो इनमें nineteen eighty newton per metre square आता है। अब अगर गौर करें यहाँ पे इस इक्वेशन के ऊपर, तो अब देखें प्रेशर पी ए जो है वो ग्रेटर देन है पी बी से। पहली बात तो ये कि P A minus P B हो रहा है, पी ए ज़्यादा। दूसरी बात, अगर पी ए निकालना है, पी बी उधर आके प्लस होगा, तो पी बी जो है उसके अंदर कोई चीज़ ऐड होगी फिर पी ए बनेगा। इस तरह पी ए ज़्यादा हुआ as compare to P B. तो where the speed is high pressure will be low. अब इसकी एग्जांपल्स हैं, जैसा कि एरोप्लेन जो है वो इसी वजह से लिफ्ट करता है। देखें एरोप्लेन जो है वो जब रनवे पे रन करेगा तो उसकी बॉडी अगर आप गौर से देखें, अपर पार्ट जो होता है उसका, ऊपर वाला जो पार्ट होगा, अपर पार्ट वो कर्वी होता है, नीचे से वो फ्लैट होता है। तो उसके जो विंग्स होते हैं स्पेशली वो भी, तो जब एयर गुजरती है उसके विंग्स के ऊपर से, तो वो कर्वी होने की वजह से एयर रेजिस्टेंस ऊपर कम होती है, तो ऊपर से एयर बहुत तेज़ी के साथ गुजरती है, हाई स्पीड के साथ, स्ट्रीमलाइन बहुत क्लोज होती है वहाँ पे, और नीचे से वो फ्लैट होता है तो वहाँ से जो एयर गुजरती है वो ज़रा स्लो स्पीड से गुजरती है। अब ऊपर से जब हाई स्पीड से गुजरेगी एयर तो वो लो प्रेशर क्रिएट करेगी, वहाँ पर एयर की प्रेजेंस ज़्यादा देर के लिए नहीं रहेगी, वो जगह कह लें खाली होगी अगर ज़्यादा तेज़ी से गुजरेगी, क्योंकि एयर मौजूद होगी विंग के ऊपर तो प्रेशर होगा ना, वो तेज़ी से गुजरती जाएगी प्रेशर कम हो जाएगा। जब वो प्रेशर कम होगा, नीचे वाली जो एयर गुजर रही है वो स्लो गुजर रही है, वो हाई प्रेशर क्रिएट करती है, या कह लें प्रेशर ऑलरेडी मौजूद है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ऊपर हाई स्पीड से गुजरने की वजह से क्या होगा, प्रेशर लो हो गया, विंग के ऊपर से प्रेशर कम हो गया, नीचे वाला हाई प्रेशर उसको पुश देगा ऊपर की तरफ लिफ्ट करने के लिए। ये डायग्राम आपकी बुक के अंदर बनी भी हुई है। और इसके अलावा फिर बॉल्स है, क्रिकेट बॉल जो है वो आप हाई स्पीड से थ्रो करते हैं तो वो कर्वेचर पाथ को फॉलो करती है, इसे हम स्विंग ऑफ द बॉल कहते हैं। तो देखें क्रिकेट बॉल को अगर आप थ्रो करेंगे हाई स्पीड के साथ तो डेफिनेटली जो उसकी एक साइड पे एयर की लेयर्स होंगी वो गैप में जाएंगी और एक जो होगी वहाँ क्लोज होंगी बिल्कुल। अब जहाँ क्लोज होंगी वहाँ स्पीड हाई होगी, प्रेशर लो होगा। यहाँ स्पीड ऑफ एयर जो है वो क्या है, लोअर है, लेकिन प्रेशर क्या होगा, हाई, तो वो बॉल जो है इस तरफ कर्व हो जाएगी बजाय स्ट्रेट जाने के। इस तरह इस साइड पे भी हो सकती है, वो तो फिर बॉल की सीम पे डिपेंड करता है कि वो किस डायरेक्शन में फेंकी गई है और किस डायरेक्शन में उसने कर्वेचर लेना है। लेकिन कर्वेचर प्रेशर डिफरेंस की वजह से ही होता है कि आप बॉल को जब थ्रो करते हैं वो स्पिनिंग मोशन भी करती है और फॉरवर्ड मोशन भी करती है, जिस वजह से एक साइड पे प्रेशर एयर का ज़्यादा होता है और एक साइड पे कम, क्योंकि स्पीड डिफरेंट होती है और उसकी एक शाइनी सरफेस होती है, एक रफ सरफेस। वो एक लंबी स्टोरी है खैर, रिवर्स स्विंग और स्पिन, फिर और बहुत कुछ होता है क्रिकेट के अंदर, तो वो भी खैर सारी Physics ही है फिलहाल। जैसे आ, कहा जाता है कि क्लाउडी डेज है, यानी ओवर कास्ट ओवरकास्ट कंडीशन है, तो डेफिनेटली बॉलर का डे होता है, मींस अब हवा जो है वो ठंडी है क्योंकि बादल आए हुए हैं, हवा ठंडी, उसके अंदर नमी का तनासुब ज़्यादा होगा। जब वो हाई स्पीड से बॉल को थ्रो करेगा तो बॉल के दोनों तरफ प्रेशर डिफरेंस आसानी से क्रिएट हो जाएगा, बॉल हवा के अंदर मूव कर लेगा इजीली, स्विंग कहते हैं इसको। लेकिन अगर शाइनी डे है, सूरज निकला हुआ है, हवा की डेंसिटी कम हो जाती है हाई टेम्परेचर के साथ, तो फिर बॉलर को बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा, फिर थोड़ी बहुत मूवमेंट मिलेगी, क्योंकि हवा की डेंसिटी इतनी ज़्यादा नहीं है, एयर प्रेशर दोनों तरफ जो है वो क्रिएट नहीं हो पाता, डिफरेंस क्रिएट नहीं हो पाता इस वजह से। तो जब ये फिर वो सनी डे होता है, वो बैट्समैन का दिन होता है। ठीक है जी। तो नेक्स्ट देखें, अब हम पढ़ते हैं Venturi Relation, वो भी इसी तरह का है। उसमें हम स्पीडोमीटर, वेंटोरी मीटर की बात करेंगे जो स्पीड ऑफ फ्लूइड फाइंड करते हैं। Venturi Relation जो है वो एक डिवाइस है कह लें, जिसकी मदद से हम स्पीड ऑफ फ्लूइड फ्लोइंग जो है फाइंड करते हैं। जैसे ये पाइप था ना, इधर ही लगा दें, अगर मैं यहाँ से इसको रेज कर दूं अगर, तो यहीं पर वो बात बन जाएगी। देखिए यहाँ पर अगर आप प्रेशर मेजर करने के लिए वो प्रेशर गेज लगाते हैं तो ये यहाँ पे, तो यहाँ प्रेशर जो होगा वो पी टू, यहाँ प्रेशर जो होगा पी वन, तो इसी तरह यहाँ जो स्पीड होगी we one और यहाँ जो होगी वो we to होगी। यहाँ हम इसके ऊपर Bernoulli's अप्लाई करते हैं तो P one plus half rho V one square plus rho g H one is equal to P two plus half rho V two square plus rho g H two. तो अगर आप यहाँ पर प्रेशर डिफरेंस एक साइड पे कर दें, बाकी हाइट तो दोनों की सेम है अप्रोक्सीमेटली, वो कैंसिल, ये इधर आके माइनस हो जाएगा, तो half rho V one square minus half rho V two square, V two इधर आएगा, सॉरी we one इधर आके माइनस होगा। फिर आप देखें V one as compare to V two बहुत ही कम है, तो ये approximately zero according to Bernoulli's equation of continuity, ये पोर्शन ख़त्म। बाकी P one minus P two is equal to half rho V two square. यहाँ से आप we find कर सकते हैं अगर आपको प्रेशर डिफरेंस पता होगा इनका। तो इसे Venturi Relation कहते हैं, और इसे डिवाइस तैयार की जाती है जिससे speed of fluid in the pipe जो है ना हम मेजर करते हैं। तो ये भी ये शॉर्ट में आ सकता है इसके साथ। एक दफ़ा क्वेश्चन यूँ भी आया था कि Bernoulli's इक्वेशन को डिफाइन करें और इसकी एप्लीकेशन जो है, एक तो पहले वाली Venturi Relation और एक ये Venturi Relation, Torricelli_theorem और ये Venturi Relation, ये दो आपको कही गई थी ड्राइव करने के लिए। एज ए शॉर्ट अकेला भी आ सकती है एप्लीकेशन कोई भी, तो ये याद रखनी है। ठीक है जी। तो इसमें अगर प्रॉब्लम है तो पूछ लीजिएगा। नेक्स्ट फिर हम डिस्कस करेंगे, लास्ट टॉपिक होगा ब्लड फ्लो। अल्लाह हाफिज़।